Subscribe कीजिए BPC media YouTube channel को और दबाइए बेल आइकन को ताकि आपको हमारी वीडियोस मिले सबसे पहले।
नमस्कार दोस्तों, अगर आप चाहते हैं भारत पुलवामा में हुए आतंकी हमले का पाकिस्तान ने बदला ले, तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें। दोस्तों, पुलवामा आतंकी हमले में 40 से ज्यादा जवान शहीद हो चुके हैं। ऐसे में देश भर की तमाम बड़ी हस्तियां शहीद हुए जवानों के परिवारों की मदद को आगे आ रही हैं। इस कड़ी में अब टीम इंडिया के नामी सितारे भी शुमार हो चुके हैं। पुलवामा में हुए आतंकी हमले में शहीद जवानों की मदद करने के लिए क्रिकेटर मोहम्मद शमी ने हाथ बढ़ाया है। 28 वर्षीय मोहम्मद शमी ने सीआरपीएफ के सभी जवानों के परिवारों के लिए 5 लाख रुपए की आर्थिक मदद की घोषणा की है। पूर्व क्रिकेटर वीरेंद्र सहवाग ने पुलवामा आतंकवादी हमले में शहीद हुए सीआरपीएफ के 44 जवानों के बच्चों की पढ़ाई का खर्च उठाने की जिम्मेदारी ली थी। सहवाग ने शनिवार को ट्वीट किया, हम शहीदों के लिए कुछ भी करें तो यह काफी नहीं होगा, लेकिन पुलवामा में शहीद हुए सीआरपीएफ के जवानों के बच्चों की पढ़ाई का झज्जर स्थित सहवाग स्कूल में मैं पूरा खर्च उठाने का प्रस्ताव देता हूं। इसके बाद टीम इंडिया के ओपनर बल्लेबाज शिखर धवन ने भी ट्विटर पर एक वीडियो शेयर करते हुए सभी भारतीयों से शहीद जवानों की मदद करने की गुहार लगाई थी। उन्होंने खुद भी शहीद जवानों के परिवार वालों की आर्थिक मदद देने की बात कही थी। विश्व कप के हीरो गौतम गंभीर भी पुलवामा आतंकी हमले में शहीद हुए परिवारों की मदद को आगे आए थे। गंभीर ने कहा था कि शहीद हुए जवानों के परिवार के लिए उन्हें दुख है और वे इस हमले से प्रभावित परिवारों के 100 बच्चों का खर्च उठाने के लिए तैयार हैं। इसके अलावा आईपीएल शुरू होने से पहले दिल्ली कैपिटल की टीम ने बेहद सराहनीय काम किया। दिल्ली कैपिटल की फ्रेंचाइजी ने पुलवामा आतंकी हमले में शहीद हुए जवानों के परिवारों को मदद पहुंचाने के लिए पहले होम मैच से हुई कमाई दान करने की बात कही। ईरानी ट्रॉफी जीतने के बाद विदर्भ के कप्तान फैज फजल ने पूरी पुरस्कार राशि पुलवामा आतंकवादी हमले में शहीद हुए केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ के जवानों के परिवारों को दान करने की घोषणा की थी। वहीं दोस्तों, पूर्व भारतीय क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर ने 40 केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ के शहीद सैनिकों के परिवारों के बारे में कहा, यह हमला पूर्णतः कायर, नृशंस, निरर्थक है। मेरा दिल उन लोगों के परिवारों के लिए बाहर आ रहा है जिन्होंने अपने प्रियजनों को खो दिया और भगवान मुझे जल्द ही अस्पताल में भर्ती घायल सैनिकों की ठीक होने की खबर दे दे। मैं अपनी सेना की सेवा और वफादारी को सलाम करता हूं। इसी दरमियान रोहित शर्मा ने भी ट्वीट करके एक पोस्ट डाली और कहा कि कल की शाम जो हुआ है उससे मैं दुखी हूं, मैं हैरान हूं और भयभीत हूं। जिस दिन हमने प्रेम का पर्व मनाया उसी दिन कुछ कायरों ने नफरत फैला दी। मैं जवानों और उनके परिवारों के बारे में सोच रहा हूं। भारतीय जनता कृपया उन्हें अपनी प्रार्थनाएं अर्पित करें। रोहित शर्मा के अलावा भारतीय टीम के और भी बहुत सारे खिलाड़ी हैं, जैसे कि गौतम गंभीर, सहवाग। इन खिलाड़ियों ने भी ट्वीट के जरिए अपना दुख बयां किया और बहुत सारी बातें कहीं। साथ ही बता दें कि विराट कोहली अपनी विराट कोहली फाउंडेशन और संजीव गोयनका की फाउंडेशन के साथ मिलकर हर साल खेल में उत्कृष्टता का पुरस्कार होनहार एथलीटों को देते हैं। इस साल भी विराट कोहली की फाउंडेशन ने 16 फरवरी को आयोजित किया था, लेकिन इसे स्थगित कर दिया गया है। दरअसल विराट कोहली की फाउंडेशन ने इस अवार्ड कार्यक्रम को पुलवामा हमले में शहीद हुए जवानों के सम्मान में स्थगित किया है। इस पुरस्कार समारोह में मनोरंजन और खेल जगत के कई दिग्गजों ने शामिल होना था। इस पुरस्कार से जुड़े हर पार्टनर और सभी खेल सितारों और प्रतिनिधियों को सूचित किया गया है और कहा गया है कि जब भारत अपने जवानों की मौत का शोक मना रहा है, ऐसे दुख के समय में पुरस्कार समारोह की मेजबानी अस्वीकार्य है। इस बात की पुष्टि खुद अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट से भारतीय टीम के कप्तान विराट कोहली ने भी की है। उन्होंने अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट पर लिखा, RPSG भारतीय स्पोर्ट्स सम्मान समारोह टाल दिया गया है। हम सभी के लिए हुए नुकसान के इस भारी क्षण में हम कल होने वाले इस कार्यक्रम को रद्द करना चाहेंगे। लेकिन दोस्तों, आप सभी को क्या लगता है, इस हमले का भारत को किस तरह जवाब देना चाहिए? इसका जवाब comment सेक्शन में जरूर दीजिएगा। दोस्तों, भारतीय टीम को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे और T20 series की शुरुआत होने वाली है। सीरीज का पहला मैच 24 फरवरी को खेला जाएगा। यह T20 match है। वहीं वनडे सीरीज की शुरुआत 2 मार्च से हैदराबाद में होगी। सीरीज का अंतिम मैच 13 मार्च को दिल्ली में होगा। इस सीरीज के लिए पहले ही भारतीय टीम का ऐलान हो चुका था और अब बड़ी खबर यह आ रही है कि भारतीय टीम के तेज गेंदबाजी ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या चोट की वजह से इस पूरे सीरीज से बाहर हो गए हैं। वह वनडे और T20 दोनों सीरीज में नहीं खेलेंगे। उनकी पीठ में परेशानी है। BCCI ने अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट से इस बारे में जानकारी दी। हार्दिक ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की वनडे सीरीज के पहले 2 मैच सस्पेंड होने की वजह से नहीं खेल पाए थे। हार्दिक पांड्या की पीठ की परेशानी नई नहीं है। एशिया कप में पाकिस्तान के खिलाफ मैच में गेंदबाजी के दौरान उनका वह चोटिल हो गए थे। उस समय भी उनके पीठ में ही परेशानी हुई थी। इसके बाद उन्हें स्ट्रेचर पर मैदान से बाहर ले जाया गया था। इसके बाद वह करीब 3 महीने तक मैदान से बाहर रहे थे। उन्हें दिसंबर में रणजी ट्रॉफी से मैदान पर वापसी की थी। उसके बाद उन्हें सस्पेंड भी कर दिया गया था। वहीं BCCI ने बयान में कहा, भारतीय टीम के हरफन मौला खिलाड़ी हार्दिक पांड्या पीठ के निचले हिस्से में चोट के कारण ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ होने वाले T20 और वनडे सीरीज से बाहर हो गए हैं। बयान में कहा गया है, BCCI की मेडिकल टीम ने पांड्या को आराम देने का फैसला किया है। वह NCA में मेडिकल टीम की देखरेख में रहेंगे। पांड्या अगले सप्ताह से अपनी चोट पर काम करेंगे। हार्दिक पांड्या की जगह वनडे सीरीज के लिए रविंद्र जडेजा को टीम से जोड़ा गया है। वहीं T20 series में किसी अन्य खिलाड़ी को टीम में जगह नहीं मिली है। जडेजा ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के खिलाफ सीरीज में भी टीम का हिस्सा थे। वहां वह गेंद से कुछ खास प्रदर्शन नहीं कर पाए थे और इसी वजह से ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज के लिए उन्हें टीम में जगह नहीं मिली थी। वह विश्व कप से पहले जडेजा के पास टीम में जगह पक्की करने का अच्छा मौका है। वहीं दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया सीरीज के बाद IPL भी आने वाला है और माना जा रहा है वर्ल्ड कप को देखते हुए हार्दिक पांड्या को IPL से भी आराम लेना चाहिए। लेकिन दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या हार्दिक पांड्या को IPL से भी बाहर करना चाहिए या नहीं? इसका जवाब comment सेक्शन में जरूर बताएं और इसी तरह की खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।
दोस्तों, 14 फरवरी को जम्मू कश्मीर के पुलवामा जिले में हुए आतंकवादी हमले के बाद पूरे देश में पाकिस्तान का विरोध हो रहा है। राजनीतिक घेराबंदी करने के बाद अब पाकिस्तान को cricket के मैदान पर भी भारत ने घेरने की पूरी तैयारी शुरू कर दी है। जहां विश्व कप में भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाले cricket मैच को लेकर संकट के बादल मंडरा रहे हैं, तो दूसरी तरफ भारतीय cricket कंट्रोल बोर्ड ने भी इस मामले में अपना कड़ा रवैया अपना लिया है। रिपोर्ट्स की माने तो बीसीसीआई के सीईओ राहुल जोहरी ने आईसीसी को ईमेल भेजकर यह गुजारिश की है कि पाकिस्तान को विश्व कप में बाहर कर दिया जाए, क्योंकि पाकिस्तान अपने जमीन पर लगातार आतंकवाद को बढ़ा रहा है और भारत के खिलाफ आतंकवाद को काफी बढ़ावा दे रहा है। cricket बोर्ड ने आईसीसी को यह भी कहा है कि इस समय पूरे भारत में पाकिस्तान के खिलाफ नहीं खेलने का मूड है और भारत कभी भी आतंकवाद के मसलों पर कोई समझौता नहीं करने वाला है। आपको बता दें, बोर्ड के एक अन्य शीर्ष अधिकारी ने यह भी कहा है, अगर सरकार विश्व कप में भारत पाकिस्तान cricket मैच को नहीं खेलने का आदेश देती है तो यह मैच नहीं खेला जाएगा। परंतु अधिकारी ने यह भी सचेत किया कि यदि भारत पाकिस्तान के खिलाफ मैच नहीं खेलता है तो पाकिस्तान को पूरे अंक बैठे बैठे मिल जाएंगे और भारतीय टीम को नुकसान हो जाएगा। गौरतलब है कि विश्व कप में भारत और पाकिस्तान के बीच मैच 16 जून को इंग्लैंड के मैनचेस्टर में होने वाला है। नमस्कार दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि धोनी विश्व कप 2019 में भारतीय टीम की तरफ से खेलें तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें। दोस्तों, भारतीय cricket टीम अब ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड दौरे पर 5 cricket सीरीज खेलने के बाद स्वदेश में ऑस्ट्रेलियाई टीम की मेजबानी के लिए तैयार है। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच 2 T20 मैचों व 5 वनडे मैचों की सीरीज खेली जानी है। आपको बता दें कि दोनों देशों के बीच ये वनडे सीरीज काफी अहम होगी, क्योंकि आईसीसी cricket विश्व कप 2019 से पहले भारतीय टीम के पास खुद को परखने के लिए ये अंतिम 5 वनडे मैच होंगे। टीम इंडिया ने ऑस्ट्रेलियाई टीम को उसी की जमीन पर टेस्ट और वनडे सीरीज में करारी शिकस्त देते हुए ऐतिहासिक सफलता दर्ज की थी और कंगारू टीम उसका बदला लेने के लिए बेताब होगी। दोनों टीमों के बीच पहले 2 मैचों की T20 series खेली जानी है, जिसका आगाज विशाखापट्टनम में 24 फरवरी को होगा। लेकिन दोस्तों, आईसीसी cricket विश्व कप 2019 के शुरू होने में अब करीब 100 दिन ही बचे हुए हैं और सभी टीमों ने अपनी तैयारियों को अंतिम रूप देना शुरू कर दिया है। परंतु सबसे बड़ा सवाल तो यह उठ रहा है कि अनुभवी बल्लेबाज दिनेश कार्तिक ने ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड वनडे सीरीज में फिनिशर की अच्छी भूमिका निभाई थी। उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दूसरे वनडे मैच में अंतिम ओवरों में आकर मैच फिनिश करने में धोनी की मदद की थी। इसके बाद न्यूजीलैंड में उन्होंने वनडे और T20 मैचों में उन्होंने कुछ अच्छी पारियों खेली थी। इसके बावजूद उन्हें टीम से बाहर कर दिया गया। इस पर चयनकर्ताओं की जमकर आलोचना हुई थी और अब वनडे टीम में दिनेश कार्तिक की जगह ऋषभ पंत को मौका दिया गया है।
साथ ही यह जताता है कि दिनेश कार्तिक अब शायद ही विश्व कप का हिस्सा होंगे। लेकिन अब चयनकर्ता समिति के अध्यक्ष MSK प्रसाद ने खुद आगे आकर अपना बयान दिया है कि ऋषभ पंत, दिनेश कार्तिक और MS Dhoni में से कौन सा खिलाड़ी विश्व कप खेलने के लिए प्रबल दावेदार है। आपको बता दें कि अपने इस बयान में MSK प्रसाद ने कहा कि यह निश्चित रूप से एक अच्छी बहस है जो चल रही है। हम जानते हैं कि दिनेश कार्तिक फिनिशर की भूमिका में वास्तव में अच्छा कर रहे हैं, वहीं ऋषभ पंत भी काफी तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। वह काफी परिपक्वता दिखा रहा है। दोनों समान रूप से अच्छे हैं, लेकिन टीम के लिए फिलहाल धोनी ही बेस्ट है और BCCI 2019 विश्व कप के लिए कोई जोखिम नहीं उठाना चाहती, इसलिए धोनी को ही भारतीय टीम की तरफ से पहला मौका दिया जाएगा और टीम कमेटी वक्त पर यह फैसला लेगी कि ऋषभ पंत और दिनेश कार्तिक में से किस एक विकल्प के तौर पर चुने। दोस्तों, MSK प्रसाद के इस बयान से यह बात तो साफ है कि धोनी ही 2019 विश्व कप में भारतीय टीम की विकेट कीपिंग संभालेंगे। लेकिन दोस्तों, आप सभी को क्या लगता है, क्या धोनी की जगह ऋषभ पंत को विश्व कप 2019 के लिए टीम में खेलने का मौका देना चाहिए या नहीं? अपनी राय comment बॉक्स में बताएं और इसी तरह की खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।